हेलो स्टुइंट्स तो कैसे हैं आप सभी आज का अपडेट आपके न्यू एड्मिशन फॉर्म के वेरिफिशन पैंडिंग के उपर होने वाला है जैसा कि काफी स्टुइंट्स के डाउट आएक सार हमें ये बताईए 10 से 12 दिन हो चुके हैं सोल के अड्मिशन फॉर्म निकले वे और हमें भी काफी टाइम हो चुका है साथ साथ दिन हमने पहले फॉर्म भरा था और अभी तक हमारा वेरिक्शन पैंडिंग में दिखा रहा है तो इसका क्या स्वलुचन है क्या हमारी तरफ से कोई गलती हो रही है तो आज़की वीडियो से की उपर हुने वाली जाया है उससे भी जाके जोंट कर लिजेगा अब चलिए वीडियो का आगे बढ़ाते है देखिए आपके सामने भी इस टाइप का इंटरफेस शोगर हो रहा होगा जिसमें आपका personal complete, academic, complete, program, uploads, preview, complete यहां तक आप सभी का complete दिखा रहोगा पर जैसे आप fee spending पर continue to application के ओपर click करते होंगे तो यहां पर आपको दिखाता होगा verification is pending from the institution you will be informed once your application verified देखिए यह जो होता है verification इसमें ज्यादा तर देखा गया है कि जो student बाहर है और आउट ओ स्टेट रहते हैं उनके साथ ज्यादा issue देखा गया है काफिश्ट ऐसे भी है दो तिन जिनके एक दिन पहले उनने form भरा और उसके दूसरे दिन इनका verification complete होगे और तीसे दूसरे दूसरे पेमेंट करी और चौतरे दिन उनके payment भी complete होगे उनके पास mail आगया और उनका ID card और फीश्ट दूसरे मिल गया ऐसे student भी है पर ऐसे student भी है जो बाहर है आउट ओ स्टेट अब उनके साथ issue क्यों हो रहा है देखिए वह बात सारे reason में आपको बताता हूँ तो काफ़ student ऐसे है जो बाहर रहते हैं अब वो क्या करता है address proof में तो कहीं और का address डाल दे है और current address में कहीं और डाल दे है तो यहाँ पर solve confused हो जाता है तो आपकी जो verification करता है details को तो उसमें वहाँ time लग जाता है और अगर वो गलत प्रूफ हो जाती है तो आपका जो verification है वो reject कर दिया जाता है अब बात reject कर दिया उसके बात क्या होगा तो यहाँ पर आपको लिखा जागा your verification process is reject तो इसमें आपकी देखिए fees payment कुछ नहीं हुए है तो इसमें क्या करना है आपको फिट दुबारा back जाना है और new mail, new registration करना है दुबारा और फिर अपना new form fill up करना है शुरू से तो शुरू से 0 points से लेके फिट दुबारा यहां तक आना होगा अगर आपका form reject हो जाता है और अगर आपका form reject नहीं होता है और आपकी जो verification है वो complete होके done हो जाती है तो उसके बाद आपके सामने क्या option होगा चले मैं वो सीधे दिखाता हूँ आपको देखिए जैसे अगर आपका verification complete हो जाता है तो आपके सामने इस type का interface होगा idea bank या ICSA bank जो भी होगा वो click करना होगा जैसे आप इसके उपर click करेंगे आपके सामने इस type का interface होगा देखिए यह तब मैं बतारूँ अगर आपका verification complete हो जाता है अगर आपका नहीं होता है तो आपने कहीं गलती करी होगी तो आपने process में पीछे जाएगा और जहांपे भी आपका जो address का option है या फिर कोई photo है वो clear नहीं है blurge में है या फिर कोई अपने details छोटा बड़ा capital words लिख दिया है तो उन सब को एक बार दुबारा check कर लीजेगा income certificate आपने गलती नहीं करिए income certificate का option होना ही नहीं चाहिए उसको कैसे remove करना है मैंने कल की वीडियो में बताया तो इससे पहली वाली वीडियो को देख लीजेगा और आपका passport वाला option भी नहीं आना चाहिए तो ये सारी चीज़े आपको हटानी है ताकि आप अराम से form fill कर सकें यह बात आपको सुझ में आगी अगर आप इसके बाद भी अगर आपका कोई error आता तो आप कोईट से बता सकते हैं देख इसके बाद आपको करना है नेट बैंक की और यूपियाई की तरफ बिल्कुल मच जाएगा इसमें देखिए वहाँ पर वैरिकेशन में टाइम लगा है फिर यहाँ पर आपको पेमिंट भी टाइम लेगा आपके पैसे कर जाएंगे पर आपके बास वैरिकेशन नहीं आएगा कि आपका जो एडमिशन वो डन हो चुका है इसमें भी टाइम लगता है इसलिए आपको हमेशा क्रेट कार्ड और डैबिट कार्ड से पेमिंट करने है किसी का भी ले लीजिएगा घर में तो आप जैसे कार्ड क्रेट डैबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस टाइप का इंटरफेश होगा आपको समझा दूँगा कि फीरिशिप्ट और डिकार्ड दिखने में कैसा होगा उसमें क्या क्या चीजे मेंशन होगी और आपको फीरिशिप्ट और डिकार्ड सेम ऐसा आया नहीं आया या फिर आपके कोई गलती आ चुकिए यह बात आपको सुर्मागी बागि अगर प्रविडिव करके सब्सक्राइब कर लिजेगा चले फिर वीडियो को इक खतम करते हैं